हाय एवरीवन, तो जैसा कि गणेश जी के दिन स्टार्ट हो गए और आज मैंने उनके लिए बनाया है घर पे ही मोदक। तो अगर आप भी इतने रंग बिरंगे, इतने ही टेस्टी इंस्टेंट मोदक घर पे बनाने वाले हैं, वो भी बिना मावा, बिना कंडेंस मिल्क या मिल्क पाउडर के, तो आप भी घर पे इतनी ही टेस्टी मोदक बना सकते हैं। तो ये घर पे इंस्टेंट मोदक बनाने के लिए मैंने एक कढ़ाई लिया और कढ़ाई को अच्छे से गर्म कर लेंगे। यही मैंने लगभग 100 ग्राम तक चावल का आटा लिया है। आप चाहें तो चावल का आटा मार्केट से ले सकते हैं या आप घर पे ही चावल को पीस के उसका आटा बना लीजिए। और अब कढ़ाई में डाल के इसको लगभग एक या डेढ़ मिनट के लिए लो फ्लेम में भून लेंगे। इससे इसका कलर भी चेंज हो जाएगा और साथ ही इसका जो कच्चापन है वो हट जाएगा। तो ये तो ये देखिए इसका धीरे धीरे से कलर चेंज होने लगा है और जैसे ही भुन जाएगा तो गैस को ऑफ करके चावल को हम पलट लेंगे। तो ये देखिए चावल का आटा भुन गया है, तो इस तरह से इसको प्लेट में पलट लेते हैं। और अब आगे की प्रोसेस के लिए एक कढ़ाई लेंगे और यहाँ मैंने लगभग 300 सौ एम एल तक दूध लिया है। कढ़ाई में दूध को पलट लेंगे और यहीं लगभग तीन से चार चम्मच तक कोकोनट पाउडर लिया है। आप चाहें तो कच्चा नारियल को कद्दूकस करके यूज कर सकते हैं। तो अब दूध में इसको ऐड करके और दोनों चीज़ को मिक्स करके लगभग एक मिनट के लिए पकने देंगे। इस तरह से बीच-बीच में चलाते जाएंगे। तो जैसे ही दूध और कोकोनट पाउडर अच्छे से पक जाएगा तो यहीं हम चावल का आटा ऐड करके और ये सारी चीज़ों को मिक्स करके पका लेंगे। तो ये देखिए दोनों चीज़ अच्छे से मिक्स हो गई हैं और यहाँ दूध और कोकोनट पाउडर अच्छे से पक गया है। तो यहीं हम थोड़ा-थोड़ा सा चावल का आटा मिक्स करके और इसको अच्छे से चलाते जाएंगे जिससे कि इसमें लम्स ना पड़े। अगर ज़रूरत पड़ेगी तो बीच में हल्का गर्म दूध इसमें थोड़ा सा ऐड करते जाएंगे। और यहीं हम बाद में ऐड कर देते हैं लगभग दो चम्मच तक देसी घी और लगभग तीन से चार चम्मच तक यहाँ पिसी हुई शक्कर ऐड कर देंगे। आप यहाँ भूरा शक्कर भी ऐड कर सकते हैं और अगर ज़्यादा पतला है तो आप यहाँ खड़ी शक्कर भी ऐड कर सकते हैं। ये सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ जो चावल का आटा हमने ऐड किया तो वो अच्छे से पक गया है और अब इसको अलग से एक प्लेट में ठंडा होने के लिए रख देते हैं। आगे इसकी स्टफिंग बनाने के लिए मैंने एक पैन लिया है। पैन को अच्छे से गर्म कर लेंगे और यहीं लगभग एक चम्मच तक देसी घी इसमें ऐड करेंगे। साथ ही आपको जो भी ड्राई फ्रूट्स ऐड करना है उसको बारीक कट करके ऐड कर दीजिए। आप यहाँ सारे ड्राई फ्रूट्स को फ्राई करके उसका पाउडर भी बना के ऐड कर सकते हैं। यहाँ मैंने बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, काजू बादाम पिस्ता है। साथ ही यहाँ लगभग तीन से चार चम्मच तक कोकोनट पाउडर ऐड कर देंगे। आप यहाँ कद्दूकस किया हुआ कोकोनट ऐड कर सकते हैं। साथ ही मैंने ये ग्रीन गुलकतरी और साथ ही रेड गुलकतरी ऐड किया है और लगभग चार से पाँच चम्मच तक यहाँ पिसी हुई शक्कर ऐड कर देंगे। गैस के फ्लेम को मीडियम ही रखेंगे और ये सारी चीज़ों को मिक्स करके गैस को तुरंत ऑफ कर देना है। तो ये देखिए हमारी स्टफिंग भी रेडी है। इसको ज़्यादा देर पकाना नहीं है क्योंकि जो शक्कर है वो मेल्ट होने लगेगी। आप चाहें तो अगर हाई फ्लेम में सारी चीज़ों को भून रहे हैं तो शक्कर आप लास्ट में ऐड करें। और ये देखिए हमने जो चावल का डो तैयार किया था उसको दो पार्ट में इस तरह से डिवाइड कर लेते हैं। और यही मैंने दो तरह के फूड कलर लिए हैं जो कि आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा। एक मैंने ग्रीन फूड कलर लिया है और साथ में एक मैंने येलो फूड कलर लिया है।
तो आप यहाँ कोई भी पिंक, रेड, कोई भी फूड कलर ले सकते हैं। तो इस तरह से हमने दोनों डो में कलर को अच्छे से मिक्स कर दिया है और यहाँ हमारे मोदक के दोनों डो रेडी हो गए हैं। इसको स्टीम करने की भी ज़रूरत नहीं है। जैसे ही हम थोड़ा देर इसको पकाते हैं तो चावल का जो आटा है वो अच्छे से पक जाता है। साथ ही मैंने यहाँ लिया है मोदक मोल्ड यानी मोदक का सांचा। तो अगर आपके पास मोदक का सांचा नहीं है तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि हम आगे बिना मोदक के सांचा के भी मोदक बनाएंगे। तो इस तरह से हमारा डो भी रेडी है और हमने ये मोदक के सांचे में थोड़ा सा घी भी लगा लिया है, जिससे कि जो डो है वो चिपके नहीं और ये हमारी स्टफिंग भी रेडी है। तो इस तरह से थोड़ा सा डो लेके और हाथ इस तरह से उंगली से इसको प्रेस करके चारों तरफ से अच्छे से ये डो को लगा देंगे और इस तरह से सेंटर में थोड़ा सा इसमें स्टफिंग फिल कर देंगे और ऊपर से थोड़ा सा डो और लगा के और ये देखिए ये हमारा बिल्कुल सिंपल तरीके से मोदक रेडी है। तो इस तरह से आप बिल्कुल सिंपल तरीके से घर पे ही मोल्ड से ये मोदक तैयार कर सकते हैं, जो कि देखने में बहुत अच्छे लगते हैं और साथ ही ये बन भी बहुत जल्दी जाते हैं। तो इस तरह से ये देखिए हमने यहाँ बिल्कुल सिंपल तरीके से ये मोदक तैयार किया है, जो कि देखने में भी बहुत अच्छे लग रहे हैं और इसका कलर भी बहुत अच्छा दिख रहा है। तो इस तरह से हमने यहाँ सांचे से मोदक बनाए हैं। अब हम बिना सांचे के बनाएंगे। तो यहाँ हम थोड़ा सा डो लेंगे और इसको इस तरह से अंगूठे से प्रेस करके इसमें बीच में सेंटर बना लेंगे और यहीं हम लगभग एक से डेढ़ चम्मच तक स्टफिंग फिल करके इसको चारों तरफ से अच्छे से फोल्ड कर देंगे और इसको मोदक का आकार दे देंगे। और इस तरह से एक चम्मच या आप कोई भी पिन या कोई भी स्टिक से इस तरह से आप कोई भी डिजाइन डाल दीजिए तो ये तो इस तरह से बिल्कुल मोल्ड जैसे ये मोदक रेडी हो जाएंगे। तो इसी तरह से यहाँ मैं आपको दो मोदक बना के दिखाती हूँ और ये देखिए बिल्कुल सिंपल है। तो अब हम चलते हैं जो हमने येलो वाला डो रेडी किया था उससे भी इसी तरह से मोदक बना देंगे। तो यहाँ मैंने मोल्ड से इनको देखिए कितनी सिंपल तरीके से मोदक बना दिया, जो कि दोनों जो कलर है वो देखने में बहुत अच्छे लगते हैं। अगर आप बड़ा सा मोदक बनाना चाहते हैं तो इस तरह से मोल्ड की तरह ही मोदक का साइज़ दे देना है और इस तरह से सीख से इसमें इस तरह डिजाइन डाल देंगे। और ये देखिए ये भी हमारा मोदक रेडी है। तो यही मैंने थोड़ा सा कलर बचा के रखा था, जिससे कि ये जो मोदक है उसको थोड़ा सा इस तरह से डेकोरेट कर सके, जो कि देखने में बहुत अच्छा लगता है। तो मैंने यहाँ येलो कलर के मोदक में ग्रीन कलर से थोड़ा सा सेट लगाया है और ग्रीन कलर में थोड़ा सा येलो कलर का सेट लगाया है। ऊपर से मैंने गुलकतरी रख दी है। तो इस तरह से यहाँ रंग बिरंगे हमारे chawal ke aate ke Modak रेडी हैं। और अब हम चलते हैं genhu ke aate ke Modak बनाने, तो जो कि बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है और बहुत ही सिंपल है। तो यहाँ हमने एक कढ़ाई लिया है और इसमें लगभग एक या डेढ़ चम्मच तक देसी घी डाल के इसको अच्छे से गर्म कर लेंगे। जैसे ही घी गर्म हो जाएगा तो यहाँ हम लगभग सौ ग्राम तक गेहूं का आटा डाल के और इसको भून लेंगे।
तो इस तरह से इसको धीमी धीमी आंच में भूनते जाना है, इसका कलर चेंज होता जाएगा। तो बीच बीच में हम एक एक चम्मच तक देसी घी ऐड करते जाएंगे और इसको भूनते जाएंगे। और ये देखिए यहाँ आटा जो है वो भुनने लगा है और ये इसका फाइनल कलर है। जैसे इस तरह से हो जाता है तो यहीं हम लगभग लास्ट में दो चम्मच तक देसी घी और ऐड कर देंगे। और यहाँ बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट्स, काजू बादाम पिस्ता, जो भी आपको ड्राई फ्रूट्स ऐड करना है इसमें ऐड कर देंगे। और ये सारी चीज़ों को मिक्स करना है और गैस को ऑफ करके इसको एक प्लेट में निकाल के इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। जैसे ही ठंडा हो जाएगा तो यहीं हम लगभग चार या पाँच चम्मच तक बड़े चम्मच यहाँ पिसी हुई शक्कर ऐड कर देंगे। आप यहाँ भूरा शक्कर भी ऐड कर सकते हैं। तो इस तरह से यहाँ शक्कर ऐड करके और ये सारी चीज़ों को मिक्स कर लेना है। और यहीं हम थोड़ा सा इलायची पाउडर भी ऐड कर देंगे फ्लेवर के लिए और इस तरह से इसको मिक्स करना है। तो इस तरह से ये सारी चीज़ों को मिक्स करना है। और अगर आपको थोड़ा सा भी ड्राई लगता है तो यहीं आप एक या डेढ़ चम्मच तक देसी घी और ऐड करके इसको मिक्स कर लीजिए। और इसका मोदक बनाने के लिए मैंने लिया है मोल्ड। तो आप चाहें तो हाथ से लड्डू बना लीजिए या इसके मोदक बनाइए। मैं इस तरह से मोल्ड से मोदक बना लेती हूँ। और ये देखिए कितना सिंपल तरीका है, बिल्कुल सिंपल तरीके से ये हमारा घर पे ही इतना हेल्दी और टेस्टी मोदक बन के रेडी है। तो इस तरह से यहाँ सारे मोदक बना लेंगे। तो आप भी इतने सिंपल तरीके से मोदक बना के बप्पा का भोग लगा सकते हैं। तो आप सभी को ganesh chaturthi की बहुत सारी शुभकामनाएं। तो फिर मिलते हैं इसी तरह एक नए वीडियो के साथ। Thank you for watching friends video.